हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे BYB vs KCC के बीच में जो ये मैच होने वाला है दोस्तों ECS T10 Krefeld series का जो अगला जो मैच होगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको दोनों ही टीमों के पूरी ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों दोनों ही टीम ने अभी तक छः छः मैचेस खेल चुके हैं। मैं आपको बताऊंगा कि कौन से प्लेयर आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए नजर आएंगे, कौन से प्लेयर फर्स्ट ऑन पे खेलने वाले हैं, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन से बॉलर आपको कंप्लीट दो ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा दोस्तों, जिसके मदद से आप इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग में अच्छा टारगेट कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है दोस्तों, इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सिलेक्ट ज़रूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूँगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्ट्रेट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर देना। आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है दोस्तों, हमें लाइक करके सपोर्ट ज़रूर करें। और सबसे ज़रूरी बात है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। देखो यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना ज़रूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद आपको फाइनल टीम यहाँ पे शेयर कर दिया जाएगा। अगर कोई भी चेंजेस होता है हमारी टीम में तो आपको फाइनल टीम यहीं पे आपको शेयर कर दिया जाएगा। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट में मैंने आपको लिंक पिन कर दिया है, आप आसानी से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब स्टेट्स की ओर आगे बढ़ेंगे। ये जो मैच है दोस्तों ग्राउंड वही रहेगा, ठीक है, टाइमिंग भी वही देखने को मिलेगा। बारह बजे पहला मुकाबला होगा और दूसरा मैच दो बजे आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ का अगर पिच कंडीशन की बात करेंगे तो जैसे कि मैंने आपको कहा था दोस्तों कि ये बैलेंस पिच है, दोनों ही डिपार्टमेंट को इक्वल सपोर्ट देखने को मिलता है जैसा ही ग्राउंड है। और अभी तक देखोगे तो 36 मैचेस इस ग्राउंड पे हो चुके हैं दोस्तों। BYB और KCC की टीम ने अभी तक यहाँ पे इस सीरीज की बात करते हैं 36 मैचेस हुआ है, दोनों टीम ने छः छः मैचेस खेले हैं। 36 मैच के अंदर देखेंगे तो 16 मैचेस फर्स्ट बैटिंग टीम ने विन करा है और चेजिंग करते हुए सेकंड बैटिंग टीम ने दोस्तों यहाँ पे 20 मैचेस जीते हुए आ रहे हैं। दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखना कि यहाँ पे जो कल के जो चार मैचेस हुए थे ना, तो तीन मैचेस फर्स्ट बैटिंग टीम ने विन करा था। यानी टॉस में थोड़ा सा अगर आप देखेंगे तो आप टॉस लॉजिक भी यूज़ कर सकते हैं। देखो BYB के टीम के छः मैच के अंदर देखोगे तो चार मैचेस में विन करा है, दो मैच लॉस किए हैं। लेकिन वहीं KCC की बात करेंगे तो छः मैच के अंदर दोस्तों तीन मैच जीता है और तीन मैच लॉस करते हुए आए हैं। ध्यान रखना दोनों ही टीम काफ़ी मजबूत टीम है दोस्तों। और यहाँ पे शुरुआत करेंगे सबसे पहले टीम के ओपनर बैट्समैन से, जो टीम के टॉप ऑर्डर पे खेलते हुए नजर आएंगे दोस्तों। देखो सबसे पहले यहाँ पे अगर आप देखते हैं BYB के यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट मतलब खिलाड़ी को देखोगे, फर्स्ट खिलाड़ी जो यहाँ पे थिवाकरण खेलते हुए नजर आएंगे।
जो कि दोस्तों पहले मैच के अंदर देखोगे तो सत्रह रन खर्च किए थे और दो विकेट निकाले थे, फिर चार रन बनाए थे, इसमें बाईस रन खर्च करते हुए एक विकेट निकाले थे, फिर थर्टी सिक्स रन प्लस दो विकेट, फिर पंद्रह रन स्कोर करा था, फिर चौदह रन प्लस तीन विकेट। ओवरऑल अगर आप देखते हैं तो सिक्सटी फोर रन प्लस आठ विकेट निकाल चुके हैं। ये अगर आप बॉलिंग के मामले में देखोगे तो ये खिलाड़ी बहुत शानदार है। हालांकि बल्लेबाजी भी देखोगे तो शानदार करा है, थर्टी सिक्स रन बनाए थे, चौदह रन बनाए थे, पंद्रह रन बनाए थे, मतलब बल्लेबाजी भी ठीक कर सकते हैं और बॉलिंग तो बहुत बढ़िया करते ही हैं। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे प्रवाह के बारे में। दोस्तों ये पहले मैच के अंदर 26 रन खर्च करते हुए एक विकेट निकाले थे, फिर सात रन प्लस एक विकेट, फिर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, फिर एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर 22 रन खर्च करते हुए एक विकेट निकाले हैं। ओवरऑल देखोगे तो सात रन बना के पाँच विकेट निकाल चुके हैं दोस्तों BYB के टीम की तरफ से। कुमार महेंद्रन जो कि टीम की कैप्टन है, ओपन करते हुए पहले मैच के अंदर 19 रन बनाए थे, दूसरे मैच के अंदर छः रन, इसमें नौ रन खर्च किए थे लेकिन कोई विकेट नहीं मिला। लेकिन ओवरऑल देखोगे तो 25 रन बनाया हुआ है। बाकी यहाँ बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे इंद्रन के बारे में, टीम के विकेट कीपिंग में नजर आएंगे। और ये जो खिलाड़ी दोस्तों पहले मैच के अंदर देखोगे ओपन करते हुए BYB के टीम की तरफ से 28 रन बनाए थे, दूसरे मैच के अंदर चार रन, फिर एक रन, फिर 28 रन, फिर 24 रन, फिर 20 रन बनाया हुआ है। ओवरऑल देखेंगे तो 105 रन बनाया हुआ है दोस्तों टीम के ये ओपनर बैट्समैन है और एज ए ओपनर बैट्समैन इनको अपने टीम के अंदर आप ट्राई कर सकते हैं, बढ़िया प्लेयर है। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे अरिथरन के बारे में, ये टीम के फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, ठीक है। पहले मैच के अंदर नौ रन बनाए थे, इसमें छः रन खर्च भी किया था लेकिन कोई विकेट नहीं मिला था। फिर दोस्तों यहाँ पे पंद्रह रन बनाए थे, इसमें सत्ताईस रन खर्च किया था लेकिन कोई विकेट इनको नहीं मिला। फिर बैटिंग बॉले से फ्लॉप रहा, फिर बारह रन प्लस एक विकेट, फिर तेईस रन प्लस एक विकेट, फिर सत्ताईस रन। ओवरऑल देखेंगे तो 86 रन प्लस तीन विकेट निकाल चुके हैं दोस्तों अरिथरन, जो कि कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट रहेगा, ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छा पिक रहने वाले हैं। बाकी बात करेंगे दोस्तों थिनेस के बारे में, ये सेकंड डाउन पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर 25 रन बनाए थे, इसमें 15 रन खर्च किया था लेकिन कोई विकेट नहीं निकाल पाए थे। फिर 18 रन, फिर दोस्तों यहाँ ग्यारह रन, फिर यहाँ पे तैंतीस रन, फिर अट्ठारह, फिर फोर्टी वन रन। ओवरऑल देखते हैं तो one thirty six run score करा है BYB के टीम की तरफ से। बाकी माने की बात किया जाए तो सात नंबर पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर ग्यारह, फिर सात रन या फिर दो रन, इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं, इनका रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है, काफ़ी लेट बैटिंग करते हैं। बाकी पुलकित शर्मा ये पहले मैच के अंदर सत्रह रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला, फिर तीन विकेट निकाले थे, इनको ड्रॉप कर सकते हैं। श्रीकांत की बात करते हैं दोस्तों, पहले मैच के अंदर चौबीस रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला, फिर एक रन बनाए थे, इसमें भी कोई विकेट नहीं मिला, फिर दो विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, फिर एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर भी दो विकेट निकाले हैं। ओवरऑल देखोगे तो पांच विकेट निकाल चुके हैं BYB के टीम की तरफ से, टीम के ये इंपॉर्टेंट गेंदबाज है। बाकी श्रीकांत वाका को ड्रॉप करना, इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। महिंथा ये ओपन करेंगे, पहले मैच के अंदर अट्ठाईस रन बनाए थे, एक विकेट निकाला था, फिर छः रन प्लस एक विकेट निकाले और लास्ट मैच के अंदर चार रन। और विघ्नेश की बात करेंगे, पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर दो विकेट और लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाले हैं। ओवरऑल देखोगे तो सात विकेट निकाल चुके हैं BYB के टीम की तरफ से, टीम के इंपॉर्टेंट गेंदबाज है।
बाकी जिसनो ये दोस्तों 20 रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला था, आप देख सकते हैं। लेकिन BYB का ये सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर है दोस्तों जो अभी तक इस सीरीज के खेले गए हैं। देखो ज़्यादा पुराना रिकॉर्ड अगर आप देखते हैं ना, 2014, 2015, 16 में क्या किया हुआ है, उससे काफ़ी कुछ आपको कुछ ऐसा नहीं कि हेल्प मिलेगा, ठीक है। लेकिन BYB के जो मैं आपको रिकॉर्ड दिखा रहा हूँ अभी जो करंट सीरीज में चल रहा है, जो बैटिंग ऑर्डर चल रहा है, जो फॉर्म चल रहा है, इससे आप काफ़ी कुछ आपको पता चल सकता है कि प्लेयर्स का फॉर्म किस प्रकार चल रहा है, बैटिंग ऑर्डर क्या है। इस वजह से दोस्तों करंट सीरीज पे मैं आपको कहूँगा कि ज़्यादा फोकस करना। KCC की बात करते हैं, KCC के team की तरफ से इरफान अहमद जो कि team के कैप्टन करेंगे, ठीक है, राइट हैंड बैटिंग करेंगे। पहले मैच के अंदर जीरो रन बनाया था लेकिन तेईस रन बनाए थे, इसमें ग्यारह रन खर्च किए थे लेकिन कोई विकेट नहीं मिला। फिर तेरह रन, फिर यहाँ पे पाँच तीन रन, फिर सत्रह, फिर यहाँ पे छः रन। ओवरऑल देखोगे तो फिफ्टी टू रन स्कोर करा है। शशांका की बात करेंगे दोस्तों, ये team के ओपन करते हैं। पहले मैच के अंदर एक रन, फिर बारह रन, फिर यहाँ पे बत्तीस रन प्लस एक विकेट, फिर सत्रह रन प्लस दो विकेट, फिर फिफ्टी एट रन, इसमें कोई विकेट नहीं मिला था। लेकिन ओवरऑल देखेंगे तो 120 रन प्लस तीन विकेट निकाल चुके हैं दोस्तों। ये भी team के बहुत बढ़िया प्लेयर है जो कि team के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग भी करेंगे लेकिन कुछ ओवर गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे। मानव पनवार team के फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर तीन रन, फिर नौ रन बनाए जिसमें कोई विकेट नहीं मिला, फिर छः रन, फिर थर्टी सेवन रन, फिर जीरो रन, फिर फिफ्टी एट रन स्कोर करा है। ओवरऑल देखेंगे 113 रन बनाया हुआ है। अमया देशपांडे जो कि यहाँ पे दोस्तों team के सेकंड राउंड पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर ग्यारह, फिर बारह, फिर इक्कीस रन, फिर सोलह रन, फिर सात रन, फिर दो रन स्कोर करा है। दोस्तों team के दोस्तों अगर आप देखेंगे सेकंड राउंड का बैट्समैन है और सत्तर रन स्कोर करा है। असमिन जडरन जो कि team के थर्ड डाउन पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर एक रन कोई विकेट नहीं मिला, फिर फ्लॉप रहा था, फिर थर्टी एट रन प्लस दो विकेट, फिर दो रन बनाए थे, इसमें कोई विकेट नहीं मिला, फिर दो विकेट और लास्ट मैच के अंदर देखोगे फ्लॉप रहा था। लेकिन team के तीन नंबर पे बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे। ओवरऑल देखते हैं तो फोर्टी सेवन रन प्लस दो विकेट निकाल चुके हैं। बाकी शेखर की बात करेंगे, team के चार नंबर पे खेलेंगे दोस्तों। पहले मैच के अंदर देखोगे तो ये चार रन, फिर चार रन, फिर चार रन, फिर पंद्रह रन, आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी सरजाद जो कि team के पाँच नंबर पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर जीरो रन, कोई विकेट नहीं मिला, फिर बारह रन बनाए थे, इसमें एक विकेट निकाले हैं, फिर दो विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, फिर तीन विकेट और लास्ट मैच के अंदर इन्होंने सत्ताईस रन खर्च किए थे लेकिन कोई विकेट नहीं मिला। लेकिन ओवरऑल देखोगे तो चौदह रन प्लस छः विकेट निकाल चुके हैं दोस्तों, ये भी बढ़िया प्लेयर है। बाकी अरमान सलीम ये पहले मैच के अंदर पाँच रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला, फिर दो विकेट निकाले हैं। प्रमोद शर्मा, इनका रिकॉर्ड कुछ खास, इनको ड्रॉप कर सकते हैं। सुमित नंदू, इन दोनों को ड्रॉप करना, सुमित और कृष्णा का, इनको बैटिंग ऑर्डर अभी तक देखोगे फिक्स नहीं है, मतलब बैटिंग करा ही नहीं है, ना ही बॉलिंग करने का मौका मिला है। अक्षय दानी ये जब फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर नौ रन प्लस एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर चार रन प्लस एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर दो रन प्लस एक विकेट निकाले हैं। तो ये जो खिलाड़ी है दोस्तों ये भी फर्स्ट राउंड पे बैटिंग के साथ साथ आपको दो ओवर तक बॉलिंग भी करते हुए नजर आ रहे हैं। तो अक्षय दानी को भी ट्राई कर सकते हैं, इनका भी रिकॉर्ड काफ़ी बेटर है दोस्तों। और लास्ट यहाँ पे सेकंड लास्ट जो खिलाड़ी है आशीष, ये पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, फिर चौदह रन और लास्ट मैच के अंदर एक रन प्लस एक विकेट। और लास्ट जो खिलाड़ी है गौरव राठौड़, ये पहले मैच के अंदर तीन विकेट और लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाले हैं। तो KCC के team की तरफ से ये भी team के बहुत बढ़िया गेंदबाज है जो दो ओवर कंफर्म गेंदबाजी करेंगे और दोनों मैच के अंदर अभी तक टोटल देखोगे तो चार विकेट निकाल चुके हैं।
तो ये ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है BYB और KCC का, ठीक है दोस्तों। इसमें से जो आप बैटिंग ऑर्डर देख रहे हो ना, ऑलमोस्ट आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को मिलेगा। अब आपको इसमें जो भी बेटर लग रहा है प्लेयर्स का स्टेट्स को फॉलो करते हुए, बैटिंग ऑर्डर को फॉलो करते हुए, आप यहाँ पे दोस्तों खुद भी आप टीम बना सकते हो। हालांकि मैंने आपके लिए एक टीम बना के रखा है बिफोर लाइनअप, एक डेमो टीम। चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। शुरुआत करेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से। तो ए धानी बेस्ट रहेंगे जो KCC के टीम के तरफ से ये टीम के टॉप ऑर्डर पे खेलेंगे, मैंने आपको पहले कहा था। लेकिन यहाँ पे एस ड्रैन जो कि टीम के ये भी ओपन करने के लिए आते हैं, मैंने आपको पहले कहा था दोनों ओपनर दोनों टीम के टॉप ऑर्डर पे खेलेंगे, KCC और BYB दोनों टीम के बहुत बढ़िया बल्लेबाज है, ठीक है। तो आप दोनों में से दोनों के साथ आप जा सकते हैं अगर आप सेफ रहना चाहते हैं। लेकिन मैं बॉलिंग पे इस मैच के अंदर ज़्यादा फोकस करा है। एक बॉलर मुझे ऐसा नजर आया जो बैटिंग भी करते हुए नजर आते हैं और इस वजह से मैं ट्राई कर रहा हूँ। अगर आप चाहें तो ऐसे रन को भी ट्राई कर सकते हैं। मैं आपको कहूँगा किसी के भी टीम आपको कॉपी नहीं करना है, एक दो प्लेयर तो अपने साइड से ज़रूर चेंज करना। अगर आप वीडियो देखने के लिए आए हैं तो आप वीडियो देखकर अच्छी चीज़ें समझो, ठीक है। बैटिंग में तीन बैट्समैन, जिसमें से BYB के टीम की तरफ से दो खिलाड़ी है और यहाँ पे एम पनवार को मैं ट्राई करूँगा। ये तीन खिलाड़ी जो है ना बैटिंग सेक्शन में आपके टीम में होना बहुत मस्ट है। बाकी आई अहमद को अगर आप लेना चाहते हैं तो ग्रैंड लीग के अंदर आप ले सकते हैं। ऑलराउंडर में दोस्तों मैंने तीन ऑलराउंडर को ले रखा है, जिसमें से दोस्तों BYB के टीम की तरफ से दो खिलाड़ी है और एस शंका को मैं ट्राई करूंगा KCC के टीम की तरफ से, इनका भी रिकॉर्ड बढ़िया है। अगर आप चाहें तो ए डेस्पेंडो को आप ग्रैंड लीग के अंदर आप ले सकते हो। तो ये तीन ऑलराउंडर प्लेयर मेरे टीम में बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, आप भी अपनी टीम में जरूर ट्राई करना। अब रहा बॉलिंग की बात, तो KCC के टीम की तरफ से दोस्तों अगर आप देखते हैं तो मैंने दो प्लेयर को ले रखा है और BYB के टीम की तरफ से दो प्लेयर है, बी प्रभा और यहाँ पे विघ्नेश को मैंने ट्राई करके रखा है। ये भी टीम के बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर लेते हैं। अब रहा दोस्तों कैप्टनसी की बात, तो कैप्टनसी के लिए मैं इनको ट्राई करूंगा और वाइस कैप्टनसी के लिए असंका के साथ मैं जाने वाला हूं। ये मेरे साइड से टीम है दोस्तों, अगर इसमें आपको कोई भी बदलाव करना है, एक दो प्लेयर अपने साइड से चेंज करना है तो बिल्कुल आप अपने साइड से प्लेयर को चेंज कर सकते हैं। आई होप दोस्तों कि आपको जो भी इन्फॉर्मेशन मिला होगा काफ़ी कुछ हेल्प मिला होगा दोस्तों, क्योंकि कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बैटिंग ऑर्डर के साथ आपको बताया है। तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं इसी प्रकार और भी अच्छे वीडियो के साथ, अच्छे इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.